So hello friends, welcome back to another amazing video. और आज मेरे सामने खड़ी है Husqvarna, और Husqvarna का ये थोड़ा सा अपग्रेडेड वर्जन है। पहले 250 सीसी के साथ ये प्रोडक्ट देखने को मिलता था, लेकिन अब फ़िलहाल हमें जो है 400 सीसी के इंजन के साथ देखने को मिल जाता है। पहले 250 थोड़ा सा अंडर पावर लगता था, बेसिकली थोड़ी सी पावर की कमी महसूस होती थी, लेकिन अब जो है सेम इंजन KTM वाला ही 390 वाला ही इंजन इसके अंदर देखने को मिल जाता है। थोड़ा सा ट्यून अप करके इसके अंदर पावर फिगर्स बढ़ा दी गई है। अब इस वीडियो में इस बाइक के टोटल डिटेल्स के बारे में बात करेंगे, Features क्या है, प्राइस क्या है, कंफर्ट क्या है और ओवरऑल पावर फिगर्स कैसी रहने वाली है इस बाइक की, उन सारी चीज़ों के बारे में इस सिंगल वीडियो में आपको देखने को मिल जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं फुल एक रिव्यू को, जानते हैं इस बेहतरीन सी बाइक के बारे में और नेकेड बाइक के बारे में कि ऑफ़र क्या है कर देते हैं, क्योंकि लोगों को ना इस बाइक के बारे में ज़्यादा पता नहीं है और लोग एक्सप्लोर भी नहीं कर रहे हैं। तो मैं चाहता हूँ आप इस बाइक को थोड़ा सा एक्सप्लोर करो और आपके पास भी कुछ ऐसी बाइक रहे, डिफरेंट सी बाइक रहे, क्योंकि आज के टाइम पे KTM सारे ही ले रहे हैं, बुलेट सारे ही ले रहे हैं, होंडा सारे ही ले रहे हैं। अगर आपको कोई डिफरेंट प्रोडक्ट चाहिए तो हो सकता है ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन चॉइस रहे। और स्टार्ट करते हैं। एक बार अगर आप इसके लुक्स के बारे में बात करते हैं तो लुक्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे खासे दिए गए हैं और मुझे पर्सनली इसके लुक्स काफ़ी अच्छे से लगते हैं। अब अगर हम बात करते हैं इसके की के बारे में तो कुछ इस तरीके की की देखने को मिल जाती है। काफ़ी सिंपल सी की आपको देखने को मिलेगी, जिसमें आपको Husqvarna का लोगो भी देखने को मिल जाता है। काफ़ी स्लीक सी है और काफ़ी लाइट वेट है और अच्छा खासा मतलब अच्छी लगती है, प्रीमियम क्वालिटी है। अब अगर हम बात करते हैं ओवरऑल लुक्स के बारे में तो कुछ इस तरीके की लुक्स देखने को मिल जाती है और काफ़ी अच्छी सी लगती है, मतलब डिफरेंट शेप है इस बाइक का। लाइट्स की बात करते हैं तो फुल्ली एलईडी बेस्ड आपको लाइटें देखने को मिल जाती है राउंड शेप में, इंडिकेटर वगैरह सारी ही एलईडी बेस्ड आपको देखने को मिलेंगे और पूरा ही जो कंपार्टमेंट है कुछ इस तरीके का देखने को मिल जाता है। यहाँ रेडिएटर दिया गया है, 401 की बैजिंग देखने को मिल जाती है। इसका साइड सस्पेंशन जो रेयर वाला सस्पेंशन है वो भी अलग से नज़र आता है, जिसकी वजह से थोड़ी सी डिफरेंट और थोड़ी सी महंगी वाली फील इस बाइक के अंदर ज़रूर आ जाती है। अब अगर आप देखेंगे तो जो लुक्स हैं थोड़े से चेंज किए गए हैं पहले वाली से और थोड़ी सी अच्छी सी लगती है। शुरू से ही मेरे को पर्सनली Husqvarna काफ़ी सही लगती है, डिजिटल मीटर वगैरह सब मिल जाता है इसके अंदर और ओवरऑल जो चीज़ें हैं Husqvarna का लोगो वगैरह देखने को मिल जाता है। इसमें स्पोक व्हील इसके अंदर ऑफर किए गए हैं, तिल्ली वाले टायर वगैरह व्हील बेसिकली जो है इसके अंदर ऑफर किए गए हैं। 110 का सेक्शन देखने को मिल जाता है और अगर आपको क्लोजअप लुक दो तो one ten seventy R seventeen inches का सेक्शन आपको पूरा ही देखने को मिल जाता है। और जो पीछे वाला सेक्शन है ये भी स्पोक व्हील के साथ देखने को मिल जाता है, लेकिन इसका जो वाइडनेस है ना टायर की वो थोड़ी सी आपको एक्सटेंडेड देखने को मिलती है। इसके अंदर डिस्क ब्रेक का सेटअप आपको पूरा ही देखने को मिल जाता है। यहाँ आपको जो है पूरी ही बैजिंग वगैरह और स्टिकरिंग वगैरह प्रॉपर देखने को मिल जाती है। और कहीं ना कहीं जो एबीएस है ना, एबीएस इसका आप जो है बंद या ऑन भी कर सकते हैं, यानी कि पीछे वाला एबीएस जो है ऑन या ऑफ आप कर सकते हैं अपने सहूलियत के हिसाब से। लुक्स देख सकते हैं कितने ज़्यादा अट्रैक्टिव लगते हैं। पहले से ही मैंने जब इसको पहली बार देखा था ना तो बहुत ज़्यादा डिफरेंट सी बाइक लग रही थी, क्योंकि लोगों ने इसको ज़्यादा एक्सप्लोर ही नहीं किया और बहुत कम लोगों के पास ये बाइक मैंने देखी है और जिनके पास भी देखी है वो अलग ही एक डिफरेंट ही रोड प्रेजेंस कैच कर लेते हैं। अब डायरेक्टली एक बार मैं आपको इसके इंजन कंपार्टमेंट के बारे में थोड़ा सा बताना चाहता हूँ, क्योंकि जो इसका इंजन कंपार्टमेंट है वो आपको काफ़ी ज़्यादा सही सा लगेगा। अब अगर आप इसके ओवरऑल लुक्स के बारे में बात करते हैं, काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट कलर वगैरह भी इसके अंदर यूज़ किए गए हैं। Husqvarna का लोगो वगैरह, एग्जॉस्ट पाइप वगैरह भी आप देख सकते हैं, रेडिएटर ग्रिल भी देखने को मिल जाता है और ओरिजिनल रेडिएटर ग्रिल जिसमें आपको प्रॉपर फ़ैन वगैरह देखने को मिल जाता है। तो जो पावर फिगर्स है ना भाई, पहले तो मैं आपको बताता हूँ, 399 सीसी का इंजन पूरा ही देखने को मिल जाता है और जो पावर फिगर्स हैं 42.9 bhp देखने को मिल जाता है, जो कि 9000 आरपीएम पे आपको इसका जो है पावर फिगर्स देखने को मिल जाता है। साथ ही साथ अगर आप टॉर्क की बात करते हैं, लगभग 39 एनएम का टॉर्क देखने को मिल जाता है, जो कि 7000 आरपीएम पे जो है अनलॉक सा हो जाता है। और माइलेज के बारे में अगर हम बात करते हैं तो भाई माइलेज जो है इसकी काफ़ी ज़्यादा सही रहने वाली है, मतलब 29 के एम पी यानी कि 30 की माइलेज आराम से निकाल के दे देता है। मतलब माइलेज थोड़ा सा आपको लगेगा लेकिन उतना आपको फील नहीं होने वाला है, क्योंकि पावर फिगर्स आपको जो है काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस कर देते हैं। अब थोड़े से Features के बारे में बात कर लेते हैं, यानी कि क्लस्टर के बारे में बात कर लेते हैं। फुल्ली एलईडी क्लस्टर आपको देखने को मिल जाता है और कहीं ना कहीं जो ओवरऑल चीज़ें हैं काफ़ी ज़्यादा सही देखने को मिलती है। अब इसके अंदर आपको ट्रैक्शन कंट्रोल देखने को मिल जाता है, राइडिंग मोड्स देखने को मिल जाता है, ओवरऑल जीपीएस नेविगेशन देखने को मिल जाता है और कहीं ना कहीं टर्न सिग्नल वगैरह सारी चीज़ें आपको जो है, जो बेसिक सी चीज़ें होती है वो आपको देखने को मिल जाती है। साथ ही साथ इसके अंदर आपको क्विक शिफ्टर भी देखने को मिल जाता है, यानी कि क्विक शिफ्टर जिसे हम कहते हैं, वो सारी चीज़ें भी आपको इसके अंदर देखने को मिल जाती है। और इस बाइक के अंदर एडजस्टेबल आपको जो है सस्पेंशन देखने को मिल जाते हैं, आपको फ्रंट के लिए भी और रेयर के लिए भी, तो आप एडजस्ट कर सकते हैं। बाकी इसके अंदर मोड्स वगैरह भी देखने को मिल जाते हैं, एबीएस को भी आप अपने अकॉर्डिंग कंट्रोल कर सकते हैं और जो चीज़ें हैं वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी खासी इसके अंदर दिए गए हैं। ओवरऑल जो मोबाइल ऐप कनेक्टिविटी है वो भी इसके अंदर आपको देखने को मिल जाती है, तो आप अपने फ़ोन से भी कनेक्ट इसको कर सकते हैं। और जो चीज़ें हैं, रिमाइंडर है, वो आपको सारी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। यहाँ किल स्विच वगैरह देखने को मिलेगा, यहाँ से आप पूरा ही नेविगेट कर सकते हैं। बेसिकली वो डीपर है। हैजार्ड लाइट का भी बटन देखने को मिल जाता है, नेविगेशन बटन्स भी देखने को मिल जाता है। साथ ही साथ एक बार इसके एग्जॉस्ट साउंड के बारे में बात कर लेते हैं, किस टाइप का साउंड देखने को मिलता है।
एग्जॉस्ट साउंड आपको कैसा लगा मेरे को comment करके जरूर बताना। अब बात कर लेते हैं इसके राइवल्स के बारे में। तो राइवल्स में आपको KTM की 390 ड्यूक भी देखने को मिल जाती है और BMW की जी थ्री टेन आर भी देखने को मिल जाती है और साथ ही साथ आपको बजाज की डोमिनार 400 भी देखने को मिल जाती है। और मुझे ऐसा लगता है बजाज की डोमिनार 400 भी एक अच्छा ऑप्शन है। अगर आपको लुक्स इसके ज़्यादा पसंद आ रहे हैं तो वो भी आप देख सकते हैं। और एक और ब्रांड की एक बाइक आती है जिसका नाम क्यू जे है और मोटर एस आर के फोर हंड्रेड सी सी के साथ जो है वो बाइक मिलती है। तो वो थोड़ी सी एक्सपेंसिव है लेकिन उसके लुक्स बहुत ज़्यादा बेहतरीन देखने को मिल जाते हैं। तो ये कुछ राइवल्स आपको इस बाइक के देखने को मिलेंगे। अब बात कर लेते हैं प्राइसिंग की। एक्स शोरूम की बात करते हैं, लगभग 2.92 लाख रुपीस के आसपास की ये बाइक आपको एक्स शोरूम कॉस्ट कर देती है। और ऑन रोड की बात करते हैं, लगभग 3.38 लाख रुपीस की आपको जो है ये बाइक ऑन रोड कॉस्ट कर देती है। मतलब सीधा सीधा आपको ये 4 लाख की बाइक देखने को मिल जाती है। तो भाई 4 लाख में आप ये बाइक लोगे या दूसरी, मेरे को comment करके ज़रूर बताना। बाकी मिलते हैं एक नए अमेजिंग वीडियो के साथ। Thank for watching this video. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब भी जरूर कर देना। Thank for watching this video.